Hello friends, welcome back to study for Naukri. दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी लोगों के लिए। अगर nmdc में जो रिक्रूटमेंट आई है जूनियर ऑफिसर ट्रेनी का, उसका तैयारी करना चाहते हैं, फॉर्म भरना चाहते हैं, सिलेक्शन लेना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको जानना जरूरी है कि इसका exam pattern क्या है, syllabus क्या है। तो सभी ब्रांचेस का यहाँ पर डिस्कस करेंगे, Mechanical, सिविल, Electrical और माइनिंग। तो complete selection process भी आपको पता चलने वाला है और इसका pdf आपको हमारे telegram चैनल पर मिल जाएगा। telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देखिए, सबसे पहले वैकेंसीज पता होना चाहिए कि वैकेंसीज कितनी आई है। तो टोटल वैकेंसीज है 63, 63 वैकेंसीज है। यहाँ पर ब्रांच वाइज है, माइनिंग में 28, Mechanical में 17, Electrical में 13 और सिविल में 5 वैकेंसीज है। तो इसमें सभी कैटेगरीज के कैंडिडेट एलिजिबल्स हैं, तो इसको आपको पता होना चाहिए। उसके बाद देखिए, अब मोड ऑफ सिलेक्शन क्या होने वाला है। तो देखिए, मोड ऑफ सिलेक्शन में आपको एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा जो कि 100 मार्क्स का होगा, 100 मार्क्स का होगा। और उसके बाद वन रेशियो थ्री में बुलाया जाएगा किसके लिए, तो सुपरवाइजरी स्किल टेस्ट के लिए। और ये आपको क्वालिफाइंग नेचर का होगा, तो यानी कि टोटल मार्क्स आपका सिलेक्शन के लिए 100 मार्क्स का होगा। तो यहाँ पर देखिए, क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा। और देखिए, नेगेटिव मार्किंग का यहाँ पर कोई भी जिक्र नहीं किया गया है, कहीं भी मैंने बहुत सर्च किया है। तो आप मानकर चलिए, जब तक ऑफिशियल कुछ नहीं आता है, कि 1/4 जो है निगेटिव मार्किंग है, 1/4 इसमें निगेटिव मार्किंग है, इतना मानकर चलिए। वैसे कुछ अगर ऑफिशियल आती है तो आपको सूचित कर दिया जाएगा। उसके देखिए, candidate will call for the supervisory test, लेकिन इसमें जो आपको 100 मार्क्स है, इसमें जो जनरल और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट हैं वो 50 मार्क्स से अगर कम लाते हैं तो उनको बाहर कर दिया जाएगा। यानी कि उनके लिए कम से कम कट ऑफ 50 मार्क्स है, ओबीसी एनसीएल के लिए 45 मार्क्स है और एससी एसटी पीडब्ल्यूडी के लिए 40 मार्क्स अनिवार्य है लाना, तभी उनको फर्दर जो है सिलेक्शन के लिए बुलाया जा सकता है। उसके बाद देखिए, यहाँ पर आपको रिटन टेस्ट होगा। तो देखिए, रिटन टेस्ट के रिगार्डिंग मैंने यहाँ पर सर्च किया तो इस तरह से आपको nmdc junior officer exam pattern 2018 में 100 मार्क्स का 2 घंटे का एग्ज़ाम और इसमें सब्जेक्ट नॉलेज 30 मार्क्स का, जनरल नॉलेज का 50 मार्क्स का और न्यूमेरिकल एंड Reasoning एबिलिटी का 20 मार्क्स का है। तो इस तरह से मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाया था जिसमें आप फुल pdf जो है telegram चैनल से प्राप्त कर सकते हैं या फिर इसका वीडियो भी देख सकते हैं। तो इसमें कुछ कमेंट आया कि इलेक्ट्रीशियन ग्रेड 3 का एग्ज़ाम हुआ था, उसी का ये आपको 100 क्वेश्चन का पैटर्न है। तो देखिए, अगर कुछ ऑफिशियल आती है तो मान कर चलिए कि अभी क्वेश्चन जो है आपको थोड़ा इधर उधर हो सकता है कि हो सकता है ए 70 आ जाए, 50 आ जाए और जनरल नॉलेज कम आ जाए, न्यूमेरिकल एबिलिटी कम, लेकिन आपको इतना तो आपको पढ़कर चलना ही पड़ेगा। क्वेश्चन आपको जितना आता है उसके हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो अभी मानकर चलिए इसके हिसाब से कि आपको 100 नंबर का तैयारी करना है, जिसमें सब्जेक्ट नॉलेज 30 मार्क्स का है, general knowledge 50, numerical and Reasoning ability 20 marks का है और 2 घंटे में आपको इसको सोल्व करना होगा। तो इस वीडियो को देख सकते हैं और pdf telegram से ले सकते हैं। उसके बाद देखिए, आपको सुपरवाइजरी टेस्ट में वन रेशियो थ्री में बुलाया जाएगा, जो कि 100 मार्क्स कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में आप जितने नंबर लाएंगे।
उसके बाद देखिए सुपरवाइजरी टेस्ट भी आपको हंड्रेड मार्क्स का होगा। जब सुपरवाइजरी टेस्ट में जाएंगे तो वहाँ बेसिकली यहाँ पर स्किल वगैरह जो भी ब्रांच है उससे रिलेटेड पूछा जाएंगे। तो यहाँ पर आपको जनरल और ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट को फोर्टी मार्क्स लाना अनिवार्य है। O B C N C L का थर्टी परसेंट यानी मार्क्स कह सकते हैं और थर्टी परसेंट जो है एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी के लिए। तो वन रेशियो थ्री के रेशियो में बुलाया जाएगा, इसको आप लोगों को ध्यान रखना है। अगर इससे कम मार्क्स आपको आते हैं तो आपको डिसक्वालीफाई कर दिया जाएगा। अगर इतना आता है उसके बाद आप फाइनल सिलेक्शन के लिए आप जो है कंसीडर किए जाएंगे। तो इतना आपको पता होना चाहिए। उसके देखिए सुपरवाइजरी टेस्ट में देखिए यहाँ supervisory skill test will be conducted in the respective discipline which is mandatory. Supervisory skill test is qualifying in nature and its marks will not be included in the online test CBT marks. Final selection on the basis of the CBT only. तो इसको आपको ध्यान रखना है। तो फाइनल सिलेक्शन आपको लेकिन सुपरवाइजरी स्किल टेस्ट में क्वालिफाई करेंगे तभी आपको फाइनल सिलेक्शन जो सीबीटी के आधार पे होगा उसके लिए कंसीडर किया जाएगा। और nmdc कुछ भी राइट रखता है कि कोई भी क्वेश्चन को यहाँ पर हटा दे, तो इसको आपको पता होना चाहिए। उसके बाद देखिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन साथ में ही होगा। जब सुपरवाइजरी टेस्ट के लिए जाएंगे तभी आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ले जाना होगा। तो यहाँ पर जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ले जाना होगा along with the self attested photocopies in support of the age, qualification, experience, caste for the verification of their eligibility as per the notification at the time of the supervisory skill test. अगर ऐसा नहीं करते यानी कि नहीं ले जाते हैं तो आपको सुपरवाइजरी स्किल टेस्ट नहीं दिया जाएगा। तो इसका आप लोगों को ध्यान रखना होगा। तो अब देखिए कुल मिलाकर यहाँ पर आपको हंड्रेड मार्क्स का तैयारी करना है और इसी पे आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। सुपरवाइजरी टेस्ट जब फाइनल रिजल्ट यहाँ पर आपको सी बी टी वन का रिजल्ट आएगा तभी आपको सुपरवाइजरी टेस्ट के लिए जो है जाना है और तभी उसको तैयारी करना है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको पूरा समझ में आ गया होगा कि किस तरह से यहाँ nmdc में जूनियर ऑफिसर ट्रेनी की जो वैकेंसीज आई है, किस तरह से रिक्रूटमेंट होने वाला है और आपको किस तरह से तैयारी करना है ताकि आप सिलेक्शन तक पहुंच सकें। तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अब वीडियो जो है आपको मिलेगी जो प्रीवियस ईयर कट ऑफ कितना गई थी Mechanical स्टूडेंट के लिए। सो थैंक यू, इस वीडियो में इतना ही।